आज हम बात करेंगे क्री लॉक्स रिकॉम्बिनेशन के बारे में कि इस टेक्निक को हम क्यों यूज़ करते हैं और किस तरह से यूज़ करते हैं। पहले हम थ्योरी को अंडरस्टैंड करेंगे एंड then last में आप देखेंगे कि कुछ क्वेश्चंस आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाई देंगे, उन क्वेश्चंस को आप खुद से सॉल्व करेंगे और कमेंट बॉक्स में मुझे अपने आंसर को बताएंगे। मैं वहाँ आपको रिप्लाई करके बताऊंगी कि वो आंसर आपके सही है या नहीं है। तो हम अंडरस्टैंड करते हैं क्री लॉक्स रिकॉम्बिनेशन क्या होता है। तो पहला वर्ड आता है क्री। ये क्री क्या होता है? तो क्री रिकॉम्बिनेस ये एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। तो ये एंजाइम रिकॉम्बिनेशन में हेल्प करते हैं। रिकॉम्बिनेशन का मतलब डीएनए का एक्सचेंज होना, ठीक है। डीएनए एक्सचेंज होना ये कहलाता है रिकॉम्बिनेशन। तो क्री रिकॉम्बिनेज इस काम को परफॉर्म करता है, डीएनए एक्सचेंज कराने में हेल्प करते हैं। ब्रॉडली अगर हम बात करते हैं तो रिकॉम्बिनेज एंजाइम दो क्लासेस से बिलोंग करते हैं, सीरीन रिकॉम्बिनेज और टायरोसिन रिकॉम्बिनेज। इन दोनों क्लासेस की जो फंक्शनैलिटी है, जो मोड ऑफ एक्शन होता है वो अलग-अलग होता है। दोनों अलग-अलग तरीके से अपने काम को करते हैं। ये जो क्री रिकॉम्बिनेज एंजाइम है ये हमारा टायरोसिन रिकॉम्बिनेज क्लास से बिलोंग करता है। इस पॉइंट को आप याद रखेंगे। देन उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है लॉक्स क्या होता है। तो ये जो लॉक्स होते हैं ये कुछ स्पेसिफिक साइट्स होती हैं डीएनए में। तो यहाँ पर जैसे सपोज कोई जीन है, उस जीन के टर्मिनल पर लॉक्स साइट्स पाई जाती हैं। जो क्री एंजाइम होता है वो इन लॉक्स साइट्स को ही रिकग्नाइज करता है और लॉक्स साइट्स के बीच में हमारा जीन भी हो सकता है और या फिर हमारा कुछ स्पेसर एरिया भी हो सकता है, कुछ डीएनए होता है। मतलब ये locks site back to back एक दूसरे के साथ अटैच नहीं होती हैं, थोड़ा एक दूसरे से अलग होती है और लगभग 34 बेस पेयर लॉन्ग होती है। क्री रिकॉम्बिनेज एंजाइम किस तरह से बिहेव करेगा ये डिपेंड करता है लॉक्स साइट के ओरिएंटेशन पर, कि लॉक्स साइट के किस तरह से अरेंजमेंट है।
ओके, तो एक बार और क्विकली हम इन पॉइंट्स को नोटिस कर लेते हैं कि जैसे आप इन पॉइंट्स को अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर सकते हैं कि जो क्री रिकॉम्बिनेज एंजाइम है वो पी वन बैक्टीरियोफाज से डराइव किया जाता है। जो lox P sites हैं वो थर्टी बेस पेयर लॉन्ग होती हैं। और यहाँ पर जीन या एक्सॉन, ठीक है, जीन भी हो सकता है या यहाँ पर जीन का कोई स्पेसिफिक पार्ट जैसे कि एक्सॉन भी हो सकता है, कोई भी एरिया हो, जीन हो या एक्सॉन हो, अगर उसके तरफ दोनों साइड लॉक्स पी साइट पाई जाती है तो इस तरह के जीन को हम क्या बोलते हैं, फ्लॉक्स्ड जीन। हो सकता है इस टर्म से रिलेटेड आपको कहीं सुनने को मिले कि फ्लॉक्स्ड जीन है, तो आप वहाँ पर अपने आप इमेजिन कर सकते हैं, यानी उस जीन के दोनों तरफ लॉक्स साइट है, ठीक है। तो क्री और लॉक्स आ, हमने पढ़ा, लॉक्स तो होती है हमारी साइट्स, ठीक है, और क्री होता है हमारा रिकॉम्बिनेज एंजाइम जो इन साइट्स पर बैठता है। देन उसके बाद क्या होता है, क्री और लॉक्स का यहाँ पर क्या रिलेशन है और हम रियल में लैब में ये कैसे स्टडी करते हैं, इस तरह की चीज़ को हम रियल लैब में कैसे यूज़ करते हैं। तो रियल लैब में हमारे पास कैसे होता है सीन कि जैसे हमारे पास क्री माउस होता है, क्री माउस का मतलब होता है कि जैसे सपोज़ ये जो माउस है, इसके किसी सेल में या किसी टिश्यू में हमने कुछ मॉडिफिकेशंस किए हुए हैं। ये दोनों माउस आप देख रहे होंगे, क्री माउस और लॉक्स माउस, ये जेनेटिकली मॉडिफाइड माउस होते हैं, ठीक है। यानी इस वाले माउस में हमने क्या जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया हुआ है कि इसमें हमने क्री जीन को इंटीग्रेट किया हुआ है, क्री जीन किसी प्रमोटर के अंडर, ठीक है। देन हम इस प्रमोटर को एक्साइट करते हैं या इस प्रमोटर के को कंट्रोल करते हैं, और जिसकी वजह से क्या होता है, क्री जीन का एक्सप्रेशन होता है, और यहाँ पर हमें क्या मिलता है, क्री एंजाइम मिलता है, ठीक है। तो ये तो हो गया क्री एंजाइम। तो ये वाला माउस कहलाएगा क्री माउस, यानी इस माउस के पास वो जीन है जो हमें क्री एंजाइम बना के देता है, ठीक है। एंड देन उसके बाद जेनेटिकली मॉडिफाइड दूसरा mouse, that is lox P mouse. Lox P mouse इसलिए क्योंकि इसमें क्या जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया गया है कि सपोज कोई जीन है, यहाँ आप देख सकते हैं टारगेटेड जीन, उस टारगेटेड जीन के दोनों तरफ इधर और इधर आपको दिख रहे होंगे लॉक्स साइट, ठीक है। तो यहाँ पर लॉक्स साइट इंसर्टेड है, तो इस वाले माउस में lox P sites हैं, इस माउस में क्री एंजाइम है, ठीक है। तो ये दोनों जेनेटिकली मॉडिफाइड माउस है। देन यहाँ पर हम जब इन इन दोनों माउस का रिकॉम्बिनेशन कराते हैं तो जो हमें न्यू जो जनरेशन मिलेगी वो हमारी नॉकआउट जनरेशन मिलेगी। ऐसा कैसे, नॉकआउट जनरेशन कैसे, और ये क्या लॉक्स पी का और क्री का क्या रोल है, तो यहाँ पर ये सब कुछ डिपेंड करता है इन लॉक्स पी के ओरिएंटेशन पर, ठीक है। तो यहाँ मैं आपको ये इस इमेज पर आप फोकस कीजिए, यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि लॉक्स पी साइट कहाँ दिख रही है आपको, ये ग्रे कलर में, ठीक है। तो यहाँ आपको ये लॉक्स पी साइट ऐसे दिख रही है, इस डायरेक्शन में है, तो इसको बोलते हैं हम डायरेक्ट रिपीट, ठीक है। तो ये डायरेक्ट रिपीट है और ये बीच में हमारा जीन है। तो अगर हमारी इस तरह से डायरेक्ट रिपीट होती है तो इन डायरेक्ट रिपीट का आप नेक्स्ट देख नेक्स्ट इमेज में देख पा रहे होंगे आप कि रिकॉम्बिनेशन हो रहा है डायरेक्ट रिपीट्स के बीच में, और जिस वजह से क्या हो रहा है, ये जो बीच का पार्ट है, बीच का पार्ट हमारा डिलीट हो जा रहा है। तो यहाँ पर आप क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट को याद रखेंगे कि जब भी हमारी lox P sites direct repeat orientation में होती है, इस तरह से डायरेक्ट रिपीट होती है, तो उसके बीच में लॉक्स पी साइट्स के बीच में जो भी रीजन होता है वो क्या होता है, डिलीट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद सेकेंड पॉइंट आप याद रखेंगे कि अगर हमारी लॉक्स पी साइट इस तरह से इन्वर्टेड है, ठीक है, इस तरह से इन्वर्टेड है, इसको बोलते हैं इन्वर्टेड रिपीट, दोनों एक दूसरे को फेस कर रही हैं, ठीक है। तो इस इस केस में क्या होगा, इस बीच वाले जीन के साथ, इस बीच वाले जीन के साथ आफ्टर इन दोनों ब्लॉक साइट्स के बीच में जब रिकॉम्बिनेशन होगा तो यहाँ पर इन्वर्जन हो जाता है, ठीक है। तो आप याद रखेंगे डायरेक्ट रिपीट, डायरेक्ट रिपीट जैसे सपोज यहाँ ए टी सी है तो यहाँ भी आपका ए टी सी है, इस तरह से, ठीक है। यहाँ अगर आपका ए टी सी है तो यहाँ सी टी ए है, इस तरह से आपका ये हो गया,
क्लियर? तो डायरेक्ट रिपीट होगा तो आपका डिलीशन हो जाएगा, इन्वर्टेड रिपीट होगा तो आपका इन्वर्जन हो जाएगा। लेकिन ये दोनों केसेस कहाँ पॉसिबल हैं? ये दोनों सेम डीएनए में हो रहे हैं, ठीक है, सेम डीएनए में। इस, इस बात को अगर आपको समझने में दिक्कत हो रही है तो मैं अभी आपको एक एनिमेशन दिखाऊंगी, उस एनिमेशन में आप देखना कि सेम डीएनए में ये सब कैसे होता है। यहाँ दो अलग-अलग डीएनए की बात हुई है, एक डीएनए आपको रेड कलर में दिखाई दे रहा है, एक डीएनए आपको ब्लू कलर में दिखाई दे रहा है, दो अलग-अलग डीएनए हैं और दो अलग-अलग डीएनए में यहाँ पर आपको ये रिकॉम्बिनेशन साइट दिखाई दे रही है। तो इस तरह के केस में जब दो अलग-अलग डीएनए होते हैं तो रिकॉम्बिनेशन जब होता है तो वहाँ पर इंसर्शन होता है। लेकिन जो हम क्री लॉक्स रिकॉम्बिनेशन जहाँ हम यूज़ करते हैं उस केस में हम डायरेक्ट रिपीट लॉक्स साइट की या तो डायरेक्ट रिपीट रखते हैं या हम इन्वर्टेड रिपीट रखते हैं। जैसे अब आप इस, इस माउस में देख पा रहे होंगे, ठीक है, इस माउस में आप यहाँ पर किस तरह से देख पा रहे हैं, डायरेक्ट रिपीट इधर की तरफ, अ, इनका ओरिएंटेशन आपको लॉक्स पी साइट का ओरिएंटेशन इस तरफ दिखाई दे रहा है यहाँ पर, है ना, ये पर्पल कलर में। तो यहाँ पर इस टारगेटेड जीन के साथ क्या होगा, टारगेटेड जीन यहाँ पर डिलीट हो जाएगा, ठीक है। ये हम tissue-specific भी रख सकते हैं कि किसी स्पेसिफिक टिश्यू में ही ये सब काम हो, या फिर हम यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग, अ, जो जैसा हम चाहते हैं उस कंडीशन को चेंज कर सकते हैं, but most of the time यहाँ पर ये tissue-specific रखा जाता है। अभी ये जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए कि किस तरह से लॉक्स साइट का ओरिएंटेशन क्री की फंक्शनैलिटी को डिफाइन करता है, इन सभी पॉइंट्स को एक बार हम एनिमेशन की फॉर्म में देख लेते हैं।
ये देखिए, ये यहाँ लॉक्स साइट्स हैं, ठीक है, आपको दिखाई दे रहा है दो अलग-अलग डीएनएज हैं, ठीक है, blue and purple. Lox sites के बीच में एक एरिया है दैट इज जीन हमारा क्रॉस ओवर रीजन, ठीक है। तो दोनों अलग-अलग सर्कुलर डीएनए पर ये साइट्स हैं। इस तरह के केस में क्या रिजल्ट रहता है, इंसर्शन। आप देख सकते हैं इंसर्शन, ठीक है, जो दोनों डीएनए थे वो मिक्स हो गए। इस केस में आप देखिए कि अगर ये जो दोनों ये साइट्स हो एक ही डीएनए में हो, ठीक है, सेम डीएनए याद रखेंगे आप, अगर ये दोनों साइड सेम डीएनए और डायरेक्ट रिपीट है, आप यहाँ देखिए डायरेक्ट रिपीट, ठीक है, तो इस केस में क्या हो जाता है, डायरेक्ट रिपीट के केस में डायरेक्ट रिपीट या इन्वर्टेड रिपीट दोनों पॉसिबल है, लेकिन सेम डीएनए में। डायरेक्ट रिपीट में देखिए डिलीट हो गया है, ठीक है, डायरेक्ट रिपीट में हमारा डीएनए यहाँ पर डिलीट हो जाता है, ठीक है। और यहाँ इन्वर्टेड रिपीट्स के केस में आप देखिए कि ये इन्वर्ज हो गया।
आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा और आप ये जो क्वेश्चन आपके सामने हमने दिए हैं ये आप सॉल्व कर पा रहे हैं। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.